नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। तो आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि यूपी upsssc जो आपका nakshanavish और manchitrak 2023 की जो वैकेंसी आई थी उसका सिलेबस आ चुका है। ठीक है, upsssc की वेबसाइट से भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो सिलेबस है ये सिलेबस एकदम नया पैटर्न पर है और इस सिलेबस को आप ध्यानपूर्वक देख लीजिए और सिलेबस के ही अनुसार आप पढ़ाई करिए। जो लोग डिप्लोमा किए हैं वो लोग इस फॉर्म को फिलअप किए हैं, क्योंकि इसमें जो है डिप्लोमा की एलिजिबिलिटी थी। और ये ये जो वैकेंसी है ये 2023 में आई थी और ये पेट 2022 से आया था, यानी पेट 2022 जो जो क्वालिफाइड थे वो फॉर्म को फिल किए हैं। ठीक है, 2023 की वैकेंसी है ये, पेट 2022 में सिक्के द्वारा फिल किया गया था, लास्ट वैकेंसी थी ये पेट 2022 से। ठीक है, तो इसका न्यू एग्जाम पैटर्न आ गया, न्यू सिलेबस आ चुका है। तो आइए इस पर थोड़ा सा चर्चा करते हैं और आप लोग सिलेबस देखकर पढ़ाई करिए। ठीक है, इसी के अनुसार पूरा। तो सिलेबस क्या है जरा देखिएगा, उसके पहले थोड़ा सा यहां पर देख लीजिए। अगर आप upsssc का फॉर्म फिल कर रखे हैं तो उसके लिए भी आप जो है यहाँ पर SSC upsssc JE 2024 Mahakumbh batch ये आप बाई करके इससे क्लास कर सकते हैं। इसमें नया सब्जेक्ट शुरू हो चुका है अब, स्ट्रक्चरल मैकेनिक्स, उसके बाद सोम, बाकी आरसीसी फिनिश हो गया है और सब्जेक्ट अब धीरे धीरे फिनिश हो रहे हैं धीरे धीरे। तो जरा यहाँ पर सिलेबस पर चलते हैं कि सिलेबस जो आया है वो आज की ही डेट में यानी कि 9 सितंबर को ही ये सिलेबस आया है। देखिए, भले आयोग के अध्यक्ष नहीं है लेकिन काम पूरा तरीके से हो रहा है upsssc में। ठीक है, जो कार्यवाहक अध्यक्ष बनाए गए हैं वो सब काम पूरा एकदम कर रहे हैं, सब रिजल्ट निकाल रहे हैं, सिलेबस दे रहे हैं। अभी सबका वो सिलेबस दे रहे हैं, उसके बाद फिर एग्जाम कराना शुरू हो जाएगा तो फिर एग्जाम शुरू रहेगा, इतना समझ लीजिए। तो यहां पर बताया गया कि 250 पद जो है वो कृषि विभाग मतलब सिंचाई जल संसाधन विभाग में था और कृषि विभाग में 33 पद पर चयन के लिए यहां पर वैकेंसी 2023 में निकाली गई थी। तो इसके 11 परीक्षा 2023 के नाम से है, nakshanavish व मानचित्रक मुख्य परीक्षा के लिए यहां पर सिलेबस निकाला गया है, पेट 2022 से था। सिलेबस क्या है जरा ध्यान से देखिएगा। सिलेबस देखिए, सिलेबस यहां पर 6 सितंबर को डिस्कशन हुआ था, 6 सितंबर की नोटिस आई थी, उसमें सिलेबस था। तो ये सिलेबस देखिए जो निकाला गया है, यहां पर यह बताया गया है कि 100 प्रश्न होंगे। ध्यान सुन लीजिए ये सब। लिखित परीक्षा में एक प्रश्न पत्र होगा, सिर्फ मेन पेपर में एक ही पेपर होगा जो कि 100 प्रश्न के होंगे और समय 2 घंटा 120 मिनट। प्रत्येक अंक जो है वो एक एक नंबर का होगा, बहुविकल्पी प्रश्न होगा।
और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक बटा चार यानी कि पच्चीस प्रतिशत माइनस मार्किंग हो जाएगी, ठीक है। तो सिलेबस क्या है जरा ध्यान से देखिएगा। सिलेबस जो है यहाँ पर दिया गया है ये विवरण पूरा डिटेल्स में, इसको मैं एक ही में कर देता हूं ताकि आपको थोड़ा सा समझने में आसानी हो, ठीक है। देखिए एक ही में है ये पूरा सिलेबस। थोड़ा सा अगर दिख नहीं रहा हो तो हम थोड़ा सा लाइट को कम कर देते हैं, एक मिनट, लाइट को कम कर देते हैं, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा सा दिखाई दे। सिलेबस नहीं हो देख रहे हैं, देखिए यहां पर क्या दिया है सिलेबस में, इसमें ना टोटल आपका सौ क्वेश्चन है और सौ नंबर का है और समय 120 मिनट है। और यहां पर बताया गया कि ऋणात्मक अंक होगा और ये भी 25 प्रतिशत यानी कि एक बटा चार ऋणात्मक होगा, ये भी ध्यान रख लीजिएगा, निगेटिव मार्किंग। अब देखिए जो यहां पर भाग फर्स्ट है, ये भाग फर्स्ट जो है वो टेक्निकल वाला है। क्या है? टेक्निकल है, ध्यान समझिएगा इसको। भाग फर्स्ट टेक्निकल है जो कि पैंसठ क्वेश्चन टोटल है, ठीक है। भाग फर्स्ट टेक्निकल है जो कि पैंसठ क्वेश्चन है। भाग सेकंड में आपका कंप्यूटर है जो कि पंद्रह क्वेश्चन है। भाग थर्ड में यूपी का राज्य से संबंधित जो भी जनरल नॉलेज है, जीके है, वो है, ठीक है, यूपी जीके है। तो यूपी जीके जो है आपका बीस क्वेश्चन है और कंप्यूटर आपका जो है वो पंद्रह क्वेश्चन है। इसका भी सिलेबस डिटेल्स में नीचे दे रखा है, ठीक है। तो इसका जो सिलेबस है वो अपने इसी यूट्यूब पर ही चलेगा, यूट्यूब पर क्लास चलेगी दिसंबर से, नहीं नवंबर दिसंबर, हाँ दिसंबर से क्लास शुरू हो जाएगी, एक दिसंबर से कंप्यूटर की भी और यूपी जीके की भी इसी चैनल पे स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो दिसंबर से इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पेपर तो अभी होने वाला नहीं है और यूपी ट्रिपल एस सी का भी लगभग मान के चलते यही सिलेबस रहने वाला है, तो इसीलिए दिसंबर से शुरू करेंगे तो सबका एक साथ काम हो जाएगा, ठीक है। और पेपर फर्स्ट में जो है, ओ, भाग फर्स्ट, देखिए एक ही पेपर होगा, इसमें तीन भाग होंगे। भाग फर्स्ट में पैंसठ क्वेश्चन रहेगा जिसमें हमारा अलग अलग पार्ट कर दिया, जैसे ड्राइंग उपकरण सॉफ्टवेयर पंद्रह, गणना चित्रण बीस, विभिन्न ट्रेड दस, वास्तुकला पांच और थ्री डी टू डी जीपीएस जलवायु दस, व्यावसायिक स्वास्थ्य और सुरक्षा पांच। तो ये टोटल जो है यहाँ पर आ, इतने क्वेश्चन इतने नंबर के आएंगे। तो लगभग अगर यूपी ट्रिपल एस सी जेई का सिलेबस देखें तो लगभग यही रहने वाला है। बस ये टेक्निकल वहां पे पैंसठ क्वेश्चन वो पूरा टेक्निकल बारह सब्जेक्ट हो जाएगा, बाकी कंप्यूटर यूपी जी के। तो याद करके ये ध्यान से देख ली। अब इन सब का सिलेबस भी क्लियर है, जैसे इन सब का तो आपको पता ही ड्राइंग उपकरण सॉफ्टवेयर वो लिख ही दिया है। देखिए जैसे यहां पर लिखा हुआ है ड्राइंग उपकरण वाले और सॉफ्टवेयर वाले में पूरा डिटेल में दिया है कि इंजीनियरिंग ड्राइंग उपकरण का परिचय, जैसे जो फर्स्ट ईयर की ड्राइंग थी ना, उस फर्स्ट ईयर की ड्राइंग को आप एकदम रट लीजिए। ड्राइंग उपकरण इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से, drawing board, drawing sheet, protector, drafting machine, ये सारी चीजें सब रट लीजिए, ठीक है। उसके बाद गणना एवं चित्रण है, कुछ ज्यामिति आकृतियां थी, प्रक्षेप था, प्लॉटिंग था, मैपिंग था, ठीक है, ये सब मैप आप क्या करिए याद कर लीजिए सब इसमें लिखा है, ठीक है।
विभिन्न ट्रेड, विभिन्न ट्रेड में जैसे हमारा प्लम्बिंग पाइप है, पॉइंट्स की जानकारी है, वाटर सप्लाई है, इलेक्ट्रिक पॉइंट्स है, वायरिंग वगैरह जो होती है ना, वो सारी जानकारी। वास्तुकला है इसमें, जैसे हमारी क्या पुराने भारतीय वास्तुकला कुछ होंगी, पत्थर है, ईंट है, मेहराब जो बनते हैं, ये सब पूरा वास्तुकला वाला है, ठीक है। थ्री डी और टू डी जीपीएस में यहाँ पर देखिए दिया गया है इसकी जानकारी, जीपीएस वगैरह कैसे टू डी थ्री डी जो हम डिजाइन वगैरह बनाते हैं। व्यावसायिक स्वास्थ्य एवं सुरक्षा, जैसे प्राथमिक चिकित्सा परिचय, पी, ट्रिप, पीपीई का परिचय क्या है, आपात स्थिति पर क्या आप करेंगे, ये सारी जानकारी इसमें है, ठीक है, सिलेबस। तो ये पूरा सिलेबस आप तैयार करिए। भाग सेकंड में की अगर बात करते हैं तो भाग सेकंड में बताया कंप्यूटर, तो ये कंप्यूटर का सिलेबस ध्यान से देख लीजिए। ये कंप्यूटर का सिलेबस पूरा प्रॉपर वे में दे रखा है कि पॉइंट, तो सारा पढ़िए अच्छे से कंप्यूटर। कंप्यूटर की क्लास और यूपी जीके की क्लास हम ही पढ़ाएंगे आपको, देख लीजिएगा। दिसंबर से, एक दिसंबर से शुरू कर देंगे दोनों लगातार लगातार साथ साथ, क्योंकि हम नवंबर तक टेक्निकल फिनिश कर रहे हैं। टारगेट हमारा है नवंबर तक टेक्निकल फिनिश करके उसके बाद इसको शुरू करना, ठीक है। तो यहां पर कंप्यूटर हो जाएगा। यूपी का जो राज्य से संबंधित है ना, वही सिर्फ पढ़िएगा। जैसे यूपी का इतिहास क्या है, संस्कृति क्या है, वास्तुकला क्या है, त्योहार क्या है, ये सब दिया है। लोक नृत्य क्या है, साहित्य क्या है, क्षेत्रीय भाषाएं क्या है, विरासत क्या है, सामाजिक रीति रिवाज, पर्यटन, भौगोलिक परिदृश्य, पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, जलवायु, मिट्टी, वन, वन्यजीव, खान और खनिज, अर्थव्यवस्था, कृषि, उद्योग, व्यवसाय, रोजगार, राजव्यवस्था, ये सारा कुछ इसी का है, ठीक है। तो यूपी का ही सब कुछ पूछेगा और कंप्यूटर पूछेगा और टेक्निकल पूछेगा। सौ क्वेश्चन आएंगे, पैंसठ क्वेश्चन टेक्निकल से मान के चलिए, मतलब मान के क्या है ही ये पैंसठ क्वेश्चन, और पंद्रह क्वेश्चन आपका जो है कंप्यूटर का, बीस क्वेश्चन जो है यूपी जीके का। तो इस तरीके से तैयारी अब शुरू कर दीजिए। अब देखिए, जो लोग यूपी ट्रिपल एस सी जेई भी भरे हैं या ये भी भरे हैं, दोनों फॉर्म एक साथ भरे हैं, उनके लिए तो जो यूपी जीके और कंप्यूटर है वो वही रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं। टेक्निकल में यहाँ पर आप ड्राइंग थोड़ा वगैरह पढ़ेंगे, सारी चीजें ऐड कर लेंगे, वहां पर आप जो बारह सब्जेक्ट सिविल के हैं वो पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये था आपके लिए महत्वपूर्ण सूचना, और ये वीडियो जब सभी लोगों को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल पर बने रहिए, जो भी सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित आपको जानकारी वो सारी कुछ यहाँ पर उपलब्ध मिलेगी। और अब नेक्स्ट वीडियो आप जरूर देखिएगा यूपी ट्रिपल एस सी जेई का क्या सिलेबस हो सकता है इस पर आधारित, ठीक है। Thank you so much.